Hello fans welcome to Manhwa Prime इस एपिसोड को शुरू करने से पहले आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर मुझे पूरा यकीन है 2023 आप सभी के लिए काफ़ी शानदार रहा होगा और आगे का साल भी काफ़ी शानदार रहने वाला है। नाउ अब इस एपिसोड को शुरू करते हैं। यह है फाइनल ऑफ़ सीरीज़ का एक और episode now let's begin episode की में देखते हैं। मैन के फ़ोन पे किसी का कॉल आता है। ये कॉल है एल्डर निंग का, जो कि उसे फ़ोन में कहने लगता है कि मेरे पास में एक बहुत सुंदर साइंटिस्ट जिसका नाम गाओ है, वो मिलने के लिए आया हुआ है और ये बहुत ज़्यादा स्मार्ट है, तुम्हें ज़रूर से इससे मिलना चाहिए। ये सुनने के साथ ही मैन खुद काफ़ी खुश जाता है, वो जल्दी से इसके लिए मान जाता है और फिर एल्डर निंग के ऑफ़िस तक निकल पड़ता है। यहाँ से हम कुछ देर बाद उसने देखते हैं, मैन सीधे एल्डर निंग के इस ऑफ़िस के बाहर पहुँच चुका है। ये एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, जहाँ मैन की मुलाकात इस लड़की से होती है, इसका नाम शी है और ये एल्डर निंग की ग्रैंड डॉटर है। जैसे ही मैन इसे देखता है, वो इसे कहता है, शी, तुम भी यहाँ पर हो, मुझे यकीन है एल्डर निंग ने यहाँ पर मुझे लेने के लिए तुम्हें भेजा होगा। शी कहती है हाँ बिल्कुल, अब जल्दी से मेरे साथ में चलो, गाँव ये काफ़ी लंबे टाइम से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। इसके बाद में ये दोनों इस बिल्डिंग के अंदर एंटर करता है और फिर लिफ्ट से नीचे की तरफ़ जाने लगता है। लैब माइनस थर्टीन पर है। शे कहती है, तुम्हारे बारे में मेरे ग्रैंडफादर ने गाँव को सब कुछ बता दिया है और तब से ही गाँव ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा है, वो खुद भी तुमसे मिलना चाहता है। मैं कहता है कि सच में सब कुछ बता दिया। इतना कहने के साथ में लिफ्ट के डोर ओपन होता है और दूसरी तरफ़ से आवाज़ आती है, मैं जाओ, आखिरकार तुम यहाँ पर आई गए। ये आवाज़ है एल्डर निंग की, जिसके साथ में ये बंदा गाँव ये है। निंग अभी बोलता है, मैं सबसे पहले तुम्हारी मुलाकात इनसे कराता हूँ। यह है गाँव ये, इनकी एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसका नाम है स्टार फोर्ज और इसके अलावा ये एक बहुत बड़े साइंटिस्ट भी है। गाँव ये कहता है, मैंग, मैंने तुम्हारे बारे में काफ़ी तारीफ़ सुनी कि तुम मॉन्स्टर्स के बारे में काफ़ी कुछ जानते हो, उनकी बॉडी पार्ट्स के ऊपर तुमने काफ़ी अच्छी रिसर्च की है, मैं खुद भी उस सबको देखना चाहूँगा, मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ तुमसे सब कुछ जानने के लिए। मुझे यकीन है तुम्हारी बताई हुई नॉलेज अगर मेरे पास में होगी तो मुझे काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा, आगे जितने भी एक्सपेरिमेंट होंगे उन सभी के अंदर वो नॉलेज मेरे काम आएगी। गाँव ये ये सब कुछ कह रहा होता है और इस टाइम पर मैंग के माइंड में केवल एक चीज़ चल रही होती है, ये बता दिख कैसा रहा है, इसका एक पाँव कहाँ गया। और इसके अलावा भी मैंग के माइंड में और ऐसे सवाल होते हैं जिनमें से एक ये होता है कि वो खुद इतना काबिल नहीं है कि गाँव जैसा बंदा उसे अपने पास में अपनी मदद के लिए बुलाए और मैंग के पास में केवल मॉन्स्टर्स की नॉलेज है, गाँव जी को इस तरीके किसी नॉलेज की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर एल्डर निंग जैसे मैंग के मन की बात समझ जाते हैं, वो तुरंत ही उससे कहने लगते हैं, मैंग तुम्हें लग रहा होगा हमने तुम्हें यहाँ पर क्यों बुलाया है, लेकिन ये जानने से पहले तुम ये जान लो हमारे पास में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अभी हाल ही में पता चला है सेल्सफोर्स कंपनी ने जो इतने भी मॉन्स्टर्स को अब तक क्रिएट किया था ये सब के सब बायोजेनेटिक मॉन्स्टर्स थे, लेकिन ये अपने ही ऑनर्स के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया है और ये सबके ऊपर काबू करना अब काफी ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। इस घटना के सामने आने के बाद से ही सेल्सफोर्स के तीन बहुत ताकतवर मॉन्स्टर्स ने अपने ऑनर्स को बहुत बुरी तरह से मार दिया। एल्डर निंग के इतना कहने के साथ ही गाँव जी काफी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, वो गुस्सा होते कहने लगता है, नहीं ये सब कुछ एकदम झूठ है, मेरे मॉन्स्टर्स अपने ऑनर्स के ऊपर अटैक नहीं कर सकते, ये एक साजिश है, मुझे पूरा यकीन है इस तरह के पीछे हमारी कॉम्पिटिटर कंपनी का साथ है। वो लोग चाहते हैं मार्केट के अंदर हमारी छवि पूरी तरह से खराब हो जाए, सबको ये लगने लगे हमने जिन मॉन्स्टर्स को क्रिएट किया है वो सब के सब एकदम बेकार है, अपने ओनर्स के ऊपर अटैक कर देते हैं। इसके बाद में कोई भी हमारे मॉन्स्टर्स के भरोसा नहीं करेगा। उन्हें लगता है इस तरीके से हमारी कंपनी की रेपुटेशन पूरी तरह खत्म हो सकती है, तो ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने पहले भी ये करने की कोशिश की थी, उस टाइम पर भी उन्हें मुँह खानी पड़ी थी। सैंडवॉर्म शायद वो भूल चुके हैं। मैंग कहता है सैंडवॉर्म ये क्या है? क्या इन्होंने इससे पहले भी कुछ और करने की कोशिश की थी? गाँव ये कहता है हाँ बिल्कुल, तुम मेरे साथ में आओ। गाँव जी के इतना कहने के साथ ही सबके सब उसके भी चलने लगता है। गाँव जी यहाँ पर अपने चलने के लिए एक अलग से मशीन का यूज़ करता है और फिर एक कॉरिडोर से होते हुए किस दूसरी जगह पर जाने लगता है और फिर चलते हुए बताता है कि उनकी कंपनी ने कुछ टाइम पहले एक स्पेशल तरह के सैंडवर्म के ऊपर काम किया था। उन सैंडवर्म को क्रिएट करने का सबसे मेन कारण ये था, हम इस वर्ल्ड के अंदर जितने भी गलत तरह की चीज़ें हैं उन सभी को कम कर सके। वो सैंडवर्म उन सभी गलत चीज़ों को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके उनकी मदद से कुछ और बना सकते थे। ये सब कुछ उन मॉन्स्टर्स के अंदर पावर थी। कुछ टाइम तक तो ये सब कुछ काफ़ी अच्छे तरह काम कर रहा था। लगभग चार महीने तक हमने उस मॉन्स्टर्स का काफ़ी ठीक तरह से यूज़ किया। उन सभी के ऊपर हर तरह के एक्सपेरिमेंट किए गए। उसके बाद में अचानक से जाने क्या हो गया, वो मॉन्स्टर्स एकदम पागल हो गए। उनके ऊपर काबू करना काफ़ी मुश्किल था। वो तेज़ी से इधर उधर भागने लगे और कई सारे भागने में कामयाब भी हो गए। इस सब के अंदर अच्छी बात ये थी, हमारे पास से जितने भी लोग थे उनमें से किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा, ना ही ज़्यादा पैसों का नुकसान हुआ। केवल वो मॉन्स्टर साथ चले गए, इसका नुकसान था। लेकिन पैसों का नुकसान तो हम उठा सकते हैं। लेकिन इस बार उन लोगों ने जो करने की कोशिश की है वो तो बहुत ज़्यादा घटिया है। इस बार हमारे लोग भी मारे जाने लगे हैं। किसी भी कंपनी का अपनी कॉम्पिटिटर कंपनी को नीचे दिखाने का ये सबसे घटिया तरीका है, उनके लोग के ऊपर नुकसान पहुंचाना। ये करने की तो उन्हें एक बहुत बड़ी सजा मिलनी चाहिए। ये सुनते हुए मैंग नीचे तो दिखता है, उसे दिखाई देता है वो अपने नीचे की साइड में कब से सैंडवॉर्म है। और जैसे मैंग ने दिखता है उसे अपनी पिछली लाइफ की एक घटना याद आ जाती है। उसे याद आता है कि कब से सैंडवॉर्म ने सिटी के ऊपर एक बार अटैक कर दिया था, इन्होंने पूरे ड्रेनेज सिस्टम खत्म कर दिया था। और उसके अलावा ये वॉर्म भी इतना ज़्यादा ताकतवर थे कि जिस भी बिल्डिंग के ऊपर ये लिपट जाते वो बिल्डिंग पूरी तरह टूट जाती, उसके अंदर जितने भी लोग होते वो सारे सारे मारे जाते। उस पिछली लाइफ के अंदर इन सैंडवॉर्म को अपने काबू में लेना काफी ज़्यादा मुश्किल हो गया था, इस वजह से काफी ज़्यादा लोग मारे गए थे। जैसे मैं इसे याद करता है उसे एक स्क्रीन विंडो हो जाती है जिसके ऊपर लिखा हुआ है तुम्हारे ऊपर मॉन्स्टर्स की गॉड का अटैक होने वाला है। इसके बारे में तुम्हें पहले बता दिया गया था। इसके अंदर तुम्हें कुछ नई इन्फॉर्मेशन पता कर ली है, इसी वजह से तुम्हें थोड़े बहुत कंट्रीब्यूशन पॉइंट दिए जाते हैं जिन्हें सही टाइम पर तुम यूज कर सकते हो। बैंक फ़िलहाल के लिए स्क्रीन विंडो को पूरी तरह से इग्नोर करता है और अपना इस चलने काम को जारी रखता है। जैसे वो सीधे एक बहुत बड़े रूम के सामने पहुंचता है, जैसे ही एल्डर आगे बढ़कर एक बटन को दबाता है, रूम ऊपर हो जाता है, तीनों अंदर एंटर करते हैं। यहाँ से इस रूम के अंदर एंटर करते हुए निंग आगे बोलता है, यहाँ पर अंदर एंटर करने के बाद में हमें काफी कुछ सुनाया जाने वाला है, इसको सुनकर कुछ खास रिएक्ट मत करना। मैं कहता है हाँ बिल्कुल मैं समझ गया। निंग कहता है शी तुम्हारा क्या, तुम्हें सुन में आ गया। शी भी हमें सिर मिला देती है। इसके बाद में ये तीनों एक जगह पहुंचता है और फिर अपने मुंह में मास्क लगा लेता है। निंग आगे बोलता है क्या तुम तैयार हो? मैं कहता है हाँ बिल्कुल। इसके बाद में एक और गेट ओपन होता है, वहाँ से अंदर की साइड में तीन बंदे खड़े होते हैं जो कि जैसे ही एल्डर निंग को उस जगह पे देखते हैं इनमें से कहने लगता है तो तुम भी यहाँ पर आए गए, तुम यहाँ पर गलत को सपोर्ट कर रहे हो, वो भी केवल पैसों के लिए। तुम जानते तो हो ना जिसको तुम सपोर्ट कर रहे हो उसकी वजह से हमारे पूरे वर्ल्ड को कितना नुकसान हो सकता है। इन लोगों ने जिस मॉन्स्टर को बनाया था उन्होंने अपने ओनर्स के ऊपर अटैक करके उन सभी को मार दिया। वो तो अच्छा हुआ ये खबर इतनी जल्दी हमारे सामने आ गई, वरना अगर कुछ टाइम और लग जाता और इन मॉन्स्टर्स को पूरे वर्ल्ड के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता, उसके बाद में ये सब कुछ होता तो इस सबको कंट्रोल करना काफी तो मुश्किल हो सकता था। पैसों के लिए इस तरह के बंदे को सपोर्ट करना ये सही नहीं है। नहीं, इस वर्ल्ड के अंदर काफी सारे लोग तुम्हें काफी ज्यादा मानते हैं, तुम्हारे सपोर्ट से बहुत इफेक्ट पड़ेगा, तुम पीछे हट जाओ। ये सारी बातें सुनकर शी को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। वो इन लोगों से कहती है अपने मुंह बंद रखो, हमें कुछ सिखाने की कोशिश मत करो, हर चीज पैसों के लिए नहीं होती है।
तभी मैंग इस जगह पर शी को रोक देता है और उसे कहता है, यहाँ पर हमें अपना मुँह बंद रखना होगा, हम कुछ कह नहीं सकते, इन लोगों को कुछ समझाया नहीं जा सकता। ये लोग बस किसी भी तरीके से यहाँ पर जो भी एक्सपेरिमेंट हो रहा है इसे पूरी तरह बंद करना चाहते हैं। तभी इनमें से एक बंदा मैंग के पास आता है और उसे कहता है, ये लड़के, तुम ज़्यादा बोलने की कोशिश मत करो, तुम्हारे बारे में हमने काफ़ी कुछ सुना है, न्यूज़ के अंदर तुम्हारे बारे में अक्सर काफ़ी सारी खबरें आती रहती है, इसका मतलब ये नहीं तुम्हारे सामने कुछ भी बोल सकते हो, अगर तुम अपना मुँह बंद रखोगे और जिस एज के तुम हो उस एज के बच्चों के साथ में खेलोगे तो ही तुम्हारे लिए ठीक होगा। ये सुनकर मैंग को भी थोड़ा गुस्सा जाता है, वो उसे कहता है, क्या तुम ऐसे बातों में हमसे लड़ना चाहते हो? अगर तुम्हें लड़ने का मन है तो एक बार मुझ पर अटैक करो, उसके बाद में देखना यहाँ पर क्या होता है। ये सुनने के साथ ही ये बंदा काफी डर जाता है। फिर मैंग से कहता है, क्या तुम मुझे धमकी देने की कोशिश कर रहे हो? तुम जानते भी हो अगर तुमने मुझ पर एक बार भी उंगली लगा दी तो फिर तुम्हारे साथ में कितना कुछ बुरा हो सकता है। मैं गवर्नमेंट से बिलोंग करता हूँ। इसी टाइम पर कहीं से एक बहुत जोर से आवाज आती है, सबके सब एकदम शांत हो जाओ, अब किसी के मुंह से कोई आवाज निकलनी चाहिए। ये आवाज है एक बंदे सु यू फैंग की। ये बंदा आगे बोलता है, हम यहाँ पर एक दूसरे लड़ने के लिए नहीं आए हैं, यहाँ पर हम सबके सब इकट्ठा हुए हैं, नीचे जाने के बाद में हम उस एरिया में पहुंचेंगे जहाँ पर ये सब कुछ हुआ था, उस जगह के ऊपर इंस्पेक्ट करने की कोशिश करेंगे कि ये सब कुछ हुआ वो क्यों हुआ और इस सब के पीछे पैट्स की कितनी गलती थी और कंपनी को इस सबको किस तरह ठीक करना चाहिए। क्या अब हम यहाँ पर इस काम के ऊपर फोकस कर सकते हैं? नहीं कहता है, हाँ बिल्कुल। इसी टाइम पर यहाँ पर जो बाकी तीनों तीन बंदे होते हैं ये सारे सारे इस सुन यूफेंग के पास में चिपकने लगता है और उसे कहने लगता है, सुन यूफेंग आपको किसी भी तरीके से इस कंपनी को बंद कराना होगा, इन्होंने जिन मोस्टर्स का निर्माण किया है ये सब के सब एकदम घटिया है और अपने ऑनर्स को प्रोटेक्ट करते हैं, इस सबको तो किस तरह रोकना ही चाहिए। शी कहती है, अब बस रुक भी जाओ, जैसे ही हम रिसर्च शुरू करेंगे और फिर रिपोर्ट आएगी उसके बाद सब कुछ पता चली जाएगा कि सब के पीछे गलती किसकी है और किस कंपनी को बंद किया जाना चाहिए। इसके बाद में सुन यू फैंग एक बटन को दबाता है, उसके ऐसा करने के साथ में तीन चीजें नीचे से ऊपर की तरफ आती है जिन्हें पूरी तरीके से कपड़ों में ढका हुआ है। इसे देखकर निंग इन दोनों से कहता है, तुम दोनों इस सब के ऊपर पूरी तरह नजर रखना, देखना सुन यू फैंग किस तरीके से इन सारे मोस्टर्स की बॉडी के ऊपर अपना इंस्पेक्शन करने वाला है, इससे हो सकता है हम भी कुछ नया सीख जाए। इसी के साथ में सुन यू फैंग अपने पास से काफी सारे ब्लेड्स को बाहर निकालता है और फिर अपने पावर को यूज करके एक साथ इन सारे ब्लेड्स को इन लाशों की तरफ फेंक देता है। उसके ऐसा करने के साथ में ये ब्लेड सारी सारी उड़ते हुए इन मोस्टर्स की बॉडी के आसपास गुजरने लगती है और फिर एक ही झटके के अंदर यहाँ पर जितने भी कपड़े वगैरह लगे हुए होते हैं ये सभी सब फटने लगता है। इसे देखकर शी आगे बोलती है, ये तो टेलीकिनेसिस है, इसे तो हम सीख सकते हैं। मैं कहता है, मजाक नहीं है ये ये काफी ज्यादा मुश्किल होता है। तभी एकदम से जैसे वहाँ पर इन मुश्किल लाशें पूरी तरह दिखाई देने लगती है। यहाँ पर साथ के जो दोनों बंदे होते हैं ये जैसे पागल हो जाता है, इन्हें वो सब कुछ दिखाई नहीं जाता, ये जल्दी से दूसरा मुंह करके उल्टा करना शुरू कर देता है। इसे देखकर शी बोलती है, ये यहाँ पर आए थे हमारे साथ में इन मोस्टर्स के इंस्पेक्शन करने के लिए, इनसे तो इसे कुछ देखा भी नहीं जा रहा। मैं कहता है, इनके ऊपर ध्यान मत दो, ये सारे तो एकदम कचरा है, हमारा मेन फोकस इन मोस्टर्स के ऊपर ही होना चाहिए। इसके बाद में हम डायरेक्टली दस मिनट बाद उसमें देखते हैं इस बंदे सन यूफोंग ने अपनी जो भी रिपोर्ट बनानी थी वो सारी बना ली है, मोस्टर्स के ऊपर सारे इंस्पेक्शन हो चुका है। इसके साथ में इसकी सारी ब्लेड वापस इसके पास में आ जाती है और फिर उन मोस्टर्स की लाशों की तरफ देखकर यह कहता है, इन मोस्टर्स के ऊपर सारे इंस्पेक्शन हो चुका है और रिपोर्ट पूरी तरह रेडी हो चुकी है। इस सब के बाद में मुझे ये चीज पता चली है, इन मोस्टर्स के अंदर कुछ ना कुछ भारी तत्व थी, किसी और ने इन मोस्टर्स को छेड़ करके इन्हें ज्यादा आक्रामक कर दिया कि ये आसपास जितने भी लोग थे उन सभी के ऊपर अटैक करने लगे।
जिस सुनकर she in दोनों बंदों को देखने लगती है और फिर कहती है, हमने तो पहले ही कहा था सेल्फोर्ज कंपनी का इस सब के पीछे बिल्कुल भी हाथ नहीं है। ये ज़रूर से किसी न किसी की साजिश है। ऐसा भी हो सकता है जिस किसी ने ये साजिश की है, वो भी हमारे बीच में ही है। सन यूफेंग ये बोलता है, अभी इतनी जल्दी किसी नतीजे पर पहुँचना ये बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। ऐसा हो सकता है इन मौसम की बॉडी के अंदर किसी ने बाहर तो डाल दिया लेकिन उसे इसे कुछ करने की परमिशन किसने दी? सन फोर्ज ने। उन्होंने इन मॉन्स्टर्स का ठीक से ध्यान नहीं रखा कि कोई और यहाँ पर आ गया। और इसके अलावा किसी बाहरी तत्व के डालने से ये मॉन्स्टर्स इतने बुरी तरह से पागल हो गए। यानी इसका मतलब ये मॉन्स्टर्स की स्ट्रक्चर बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसके स्ट्रक्चर के ऊपर सन फोर्ज को काम करना चाहिए। ये एकदम घटिया है। इन्हें बिल्कुल भी नॉर्मल लोगों के साथ में नहीं लाया जा सकता। जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है, मैंने जो कुछ भी कहा, ये सब कुछ पूरी तरह फैक्ट में है। एल रिंग, तुम इस बारे में क्या कहना चाहोगे? सनफोर्ज को क्या तुम किस तरीके से डिफेंड कर सकते हो? निंग कहता है हाँ बिल्कुल, मैं कर सकता हूँ, लेकिन बस मुझे थोड़ा टाइम चाहिए। जी कहने के बाद में निंग, मैंग और शी दोनों को यस लेके जाने लगता है और यहाँ पे जो दोनों बंदे होते हैं, ये चिढ़ाने लगता है और इन सभी से कहने लगता है, तुम्हारी सनफोर्ज कंपनी एकदम घटिया है, जबकि सभी लोग थोड़े से पैसों के लिए बिक जाते हैं। हमने इतने सस्ते में बिकने वाली कंपनी बिल्कुल भी नहीं देखी। तुम लोगों ने अपने एक्सपेरिमेंट को पूरी तरह से बेकार कर दिया। दूसरा बंदा बोलता है हाँ तुमने जिन मॉन्स्टर्स को बनाया, इन सभी का स्ट्रक्चर एकदम घटिया था। तुम्हारे लिए अच्छा होगा, अपनी कंपनी बंद कर लो और फिर कोई छोटा सा ठेला शुरू कर दो, क्योंकि साइंस वाले काम तुमसे नहीं होंगे। ये सुनकर शिव भी गुस्सा आने लगता है, वो इनके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगती है, लेकिन तभी निंग उसे रोक देता है और उसे कहता है, हम अभी अटैक नहीं कर सकते, हमारा मेन फोकस इन सारे इल्जामों को हटाने पे होना चाहिए। शी कहती है तो फिर क्या हम ऐसे ही सब कुछ सुनते रहेंगे? वैसे क्या आपको भी लगता है ये सब कुछ सच में हो सकता है? हमारी कंपनी के अंदर इतने सस्ते लोग काम करते हैं जो कि थोड़े से पैसों के लिए बिक जाए। निंग कहता है, नहीं, मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि सनफोर्ज का कोई बंदा ऐसा हो सकता है। इन सभी बातों के बीच में मैंग अपने अलग ही कहीं पर खोया हुआ होता है। वो सोचा लगता है, इन मॉन्स्टर्स को कोई अलग से चीज़ दी गई है, वो चीज़ दी किस तरह गई होगी? हो सकता है वो खाने में दी गई हो, या फिर पानी में मिला के, या फिर कोई और चीज़ जो कि मॉन्स्टर्स लगातार यूज़ करते रहते हो, उसके थ्रू उन सभी को ये अजीब सा पॉइजन या फिर जो कुछ भी है वो दिया गया होगा। ये पता लगाने से पहले कि ये पॉइजन दिया किसने, हमें ये पता लगाना चाहिए ये दिया किस तरीके से है। उसके बाद में हम आगे जाँच पड़ताल कर सकते हैं। जब मैं ये सोच रहा होता है तब एकदम से उसे एक बहुत सुंदर सा आइडिया आता है, उसकी आंखें बहुत ज़ोर से चमकने लगती है। मैं जल्दी से सन यूफेंग को देखता है और फिर से कहता है, सन यूफेंग जल्दी से इन मुझसे कानों काट के देखा जाए और फिर अंदर के पार्ट को चेक किया जाए, मुझे यकीन है हमें ज़रूर से कुछ खास मिलेगा। सन यूफेंग कहता है, तुम्हें लगता है मैंने वहाँ पर चेक नहीं किया है, इनकी बॉडी को पूरी स्कैन कर लिया गया है, कोई भी नई जगह नहीं बची है। मैंग कहता है, तब तो आपको एक बार फिर से चेक करना चाहिए, मुझे यकीन है आपकी बार कुछ नई चीज मिलेगी। ये सुनकर सन यूफेंग को चिढ़ जाता है। वो एल्डर निंग से कहता है, निंग देख रहे हो तुम, ये लड़का क्या करने की कोशिश कर रहा है, ये मुझे नीचे दिखा रहा है कि मैंने सही तरीके से पूरा इंस्पेक्शन नहीं किया है। यहाँ पर सबके लिए अच्छा होगा इस लड़के को अपना मुंह बंद रखने के लिए कहा जाए। निंग कहता है, मुझे तो नहीं लगता हमें मैंग का मुंह किस तरह से बंद करा सकते हैं। अगर मैंग कह रहा है कि वहां पर चेक करना चाहिए तो चेक करके देख लो, इसके अंदर वैसे भी कोई खराबी नहीं है। मुझे मैंग के ऊपर पूरा भरोसा है, उसके चेक करने के बाद में हमें जरूर से कुछ खास मिलेगा। जिस सुनकर सन यूफेंग भी मान जाता है। वो जल्दी से अपने न अजीब से चाकू का यूज करके उन मॉन्स्टर्स के कानों के ऊपर अटैक करता है और जैसे ही उन कानों के ऊपर कट लगता है वहां पर एक होल दिखाई देता है जिसकी मदद से पॉइजन्स को मॉन्स्टर्स की बॉडी के अंदर डाला गया होगा।
और अब जब इस पॉइजन का सोर्स मिल चुका है, इसे देखने के साथ में ये दोनों बंदे काफ़ी डर जाते हैं, क्योंकि इन्हें पता है जब सोर्स मिल गया तो इस पॉइजन को किस तरह से डाला गया है और किसने डाला है, ये भी बड़ी तरह से पता चल जाएगा। ये देखने के साथ में ये दोनों काफ़ी डर जाते हैं और फिर कैसे भागने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पे केवल एक रिपोर्ट तैयार की जा रही है और किसी को भी अरेस्ट नहीं किया जाना, इसलिए दोनों बंदों को जब जाने से रोका नहीं जाता। सन यू फैंग मैंग तो देखता है और फिर से कहने लगता है, तुम्हें ये पता कैसे चला? मैंग कहता है, यहाँ पर आप मुझसे एल्डर हैं, आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, इसलिए मेरा मुँह बंद रख करना ही ठीक होगा, मैं आगे कुछ नहीं कहूँगा। जी कहने के बाद में मैंग चला जाता है। यहाँ से हम डायरेक्टली रात का सीन देखते हैं। मैंग आराम से अपने बिस्तर के ऊपर लेटा हुआ होता है और फिर लगातार उन लोगों को देख रहा होता है जिनके ऊपर उन तीन मॉन्स्टर्स ने अटैक किया था। इन सभी की लाशों को देखकर मैंग को कुछ समझ में आने लगता है और फिर जब मैंग उन तीनों फोटोज के ऊपर थोड़ा और गौर करता है तो फिर उसका शक पूर्णतः पक्का हो जाता है। वो जल्दी से एल्डर निंग को फोन मिलाता है और फिर से कहने लगता है, मुझे अभी के अभी मॉन्स्टर्स के बारे में एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन पता चली है और मुझे अभी उस बारे में बात करनी है।